हेलो गाइस, मैं Knowledge provider चैनल से अनुराग झा आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज जो है हम लोग 12th के बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस बन पड़ते हैं हम लोग सभी के बारे में डिटेल से चर्चा करेंगे। और इसके बाद दोस्तों एक चीज़, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि सर सब्जेक्टिव भी बताइए, तो पहले हम लोग क्या करते हैं पूरे बुक का ऑब्जेक्टिव ख़त्म कर लेते हैं, फिर सब्जेक्टिव की तरफ मूव करेंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन शुरू करते हैं। ठीक है, देखिए किस शिलालेख में अशोक ने यह घोषणा की थी कि सभी मनुष्य मेरे बच्चे हैं? तो याद रखिएगा, पहले ही जब भेरी घोष को ख़त्म करके धम्म घोष की स्थापना की थी तो पहले ही धम्म में जो है उन्होंने अपने शिलालेख में बता दिया था कि सभी मनुष्य मेरे पुत्र के समान हैं। और एक चीज़ यहाँ पे और याद रखिएगा, ठीक है, 13वां स्तंभ शिलालेख ये पूछा हुआ क्वेश्चन है, इसमें किसकी जानकारी मिलती है? तो 13वें शिला अभिलेख में जो है कलिंग युद्ध की जानकारी मिलती है, इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट है, बराबर की गुफाओं का उपयोग किसने आश्रय गृह के रूप में उपयोग किया था? ठीक है, तो बराबर आश्रय गृह का उपयोग किसने किया था? तो आजीविकों ने किया था। और एक चीज़ यहाँ याद रखिए, गया जिला जो है आश्रय गृह रूप कहाँ है? आश्रय गृह तो जिला गया जिला में। चलिए, कौटिल्य चाणक्य किसका प्रधानमंत्री था? तो कौटिल्य चाणक्य चंद्रगुप्त मौर्य के प्रधानमंत्री थे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से किस शहर में अशोक के शिलालेख नहीं है? तो यहाँ पे पाटलिपुत्र है। ठीक है, इसको देख लीजिए एक बार थोड़ा सा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, निम्नलिखित में से वह व्यक्ति कौन है जिसका नाम देवान प्रियदर्शी था? ठीक है, तो देवान प्रियदर्शी कौन थे? तो यहाँ पे जो है चंद्रगुप्त मौर्य के पुत्र यानी कि अशोक थे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, किस जैन ग्रंथ में चंद्रगुप्त मौर्य को जैन धर्म अपनाने का चंद्रगुप्त मौर्य के जैन धर्म अपनाने का उल्लेख मिलता है? तो ये जो है आपको परिशिष्ट पर्व 9 में जो है मिलता है कि चंद्रगुप्त मौर्य कब अपनाए थे, कैसे अपनाए थे, इनके गुरु कौन थे, ये सब जानकारी जो है कहाँ मिलेगी आपको? ये इसी परिशिष्ट पर्व में मिलेगी। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, किसने पाटलिपुत्र को पोलीबोथा कहा था? तो पाटलिपुत्र को पोलीबोथा किसने कहा था? मेगास्थनीज ने कहा था। चलिए, निम्नलिखित में से किस मौर्य वंश का शासक नहीं है? यहाँ देखिए चंद्रगुप्त अजातशत्रु जो है यहाँ पर नहीं है। चलिए, अजातशत्रु हर्यक वंश का था। निम्नलिखित में से निम्नलिखित सम्राट अशोक की पत्नी, सम्राट अशोक की वह पत्नी जिसने उनको प्रभावित किया था, तो ये जो है कारुवाकी थी। किस श्रीलंकाई शासक ने अपने आप को मौर्य सम्राट अशोक के आदर्शों के रूप में ढालने की कोशिश की थी? तो यहाँ जो है 30, ठीक है, ये जो है मौर्य सम्राट के अशोक के आदर्शों के रूप में ढालने की कोशिश की थी। कब? जब उन्होंने अपने अशोक ने अपने पुत्र महेंद्र, ठीक है, महेंद्र को जो है श्रीलंका भेजा था और अपनी पुत्री को कहाँ से, महेंद्रू घाट, पटना में महेंद्रू घाट फेमस है, वहीं से जो है भेजा था।
और गए थे वहाँ अपने धर्म का प्रचार प्रसार करने महेंद्र, और वहाँ पे जो है 30 जो राजा थे उन्होंने इनके धर्म को भली भांति समझा और इनके आदर्शों पर चलने का कोशिश की। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, मौर्य साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? तो मौर्य साम्राज्य की स्थापना सभी जानते होंगे, चंद्रगुप्त मौर्य ने की। चलिए दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और शेयर करो प्लीज़। चलो नेक्स्ट देखते हैं, किस ग्रंथ में चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा ब्रिसल यानी कि निम्न कुल शब्द का प्रयोग किया गया था? ठीक है, तो ये जो है मुद्रा राक्षस में किया गया था चंद्रगुप्त मौर्य के लिए। नेक्स्ट देखते हैं, अशोक ने अपनी सभी अभिलेखों में एक रूपता से किस प्राकृत का उपयोग किया था? तो मगधी, ठीक है, और कहीं कहीं पे जो है अर्धमगधी भी उपयोग किया गया है। ठीक है, तो यहाँ पे मगधी भाषा मारिएगा ऑप्शन। चलिए, अशोक द्वारा कलिंग पर चढ़ाई की जानकारी के लिए कौन सा महत्वपूर्ण स्रोत है? याद रखिए यहाँ 13वां बृहद शिलालेख अभी मैंने बताया, ठीक है, ये पूछा हुआ और बार बार पूछा जाता है ये क्वेश्चन, आपके लिए VVI है। चलिए नेक्स्ट देखिए, शिलालेखों में किस राजा को दीवानापिया प्रियदर्शी कहा गया है? तो ये जो है आपको अशोक, ठीक है, दीवानापिया प्रियदर्शी किसको कहा गया? अशोक को, ठीक है। इनको काला अशोक भी कहा, क्या कहते हैं, चंड अशोक भी कहा जाता है, चंड अशोक, ठीक है। और उसके बाद जो है इनको अशोक महान भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि ये अपने प्रजा को बहुत खुश रखते थे, इसलिए जो है इनको अशोक महान कहा जाता है। कहा जाता है कि ये जनता राज नहीं चलाए, जनता के दिलों पे शासन किया। चलिए, मौर्य काल में गुप्तचरों को क्या कहा जाता है? तो मौर्य काल में जो है गुप्तचरों को गुरु पुरुष कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से अशोक का उत्तराधिकारी कौन था? तो अशोक का उत्तराधिकारी पन्न था, ठीक है, पन्न। और एक चीज़ याद रखिए यहाँ पे, ठीक है, वह समय जो रुपया चलता था उनको उसको क्या कहा जाता था? पन्न कहा जाता था, ठीक है। और चलिए, वह शासक कौन था जिसने राज सिंहासन पर बैठने के लिए अपने बड़े भाई सुसीम की हत्या कर दी थी? तो सुसीम कौन था? अशोक का भाई था जिसकी हत्या कर दी थी। और इतना ही नहीं, इन्होंने अपने कहा जाता है कि 100 भाइयों की हत्या करके अगम कुआं जो पटना में है वहाँ पे जो है इन्होंने उसमें अपने सभी भाइयों को मार कर उसी में डाल दिया था, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, किसने सहिष्णुता, उदारता और करुणा के त्रिविध आधार पर राजवंश की स्थापना की थी? तो ये जो है आपके अशोक जो है उदारता, करुणा, सहिष्णुता और त्रिविध के आधार पर जो है, ये त्रिविध कौन कौन थे? सहिष्णुता, उदारता, मैं रिपीट कर रहा हूँ क्योंकि ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को मैं रिपीट कर देता हूँ। तो यहाँ पे जो है अशोक ने किया था त्रिविध, याद रखिए। नेक्स्ट है, कलिंग विजय के उपरांत अशोक महान ने निम्नलिखित किस धर्म का को अंगीकार किया? तो अशोक महान ने विजय के उपरांत जो है अपने बौद्ध धर्म को अपना लिए थे, ठीक है, और बहुत ज़्यादा सहिष्णु हो गए थे, उसके बाद युद्ध न करने की ठान लिए थे। चलिए नेक्स्ट देखिए, फाहियान किसके काल में भारत आए? तो फाहियान जो है चंद्रगुप्त द्वितीय के शासन काल में आए थे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, चंद्रगुप्त नहीं, गुप्त शासन के दौरान निम्नलिखित में ऐसा कौन था जो एक महान खगोल विज्ञानी और गणितज्ञ था? ठीक है, तो आर्यभट्ट थे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट है और आज का लास्ट क्वेश्चन है कि गुप्त काल में उत्तर भारतीय व्यापार निम्नलिखित किस एक पत्तन से संचालित होता है? ए ताम्रलिप्त से। ठीक है, और दोस्तों यहाँ पे जो है ना सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, लेकिन उसमें से भी जो इम्पोर्टेंट थे मैंने उसमें टिक कर दिया है, तो उसको पक्का से याद रखिएगा। चलिए तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक।